आज एकाएक बिहार के मुख्यमंत्री nitish kumar जी को अटल जी याद आ गए। आज अटल जी का जो है आज उनकी श्रद्धांजलि सभा होती है, क्योंकि इसी अनफॉर्चुनेट दिन उनका देहावसान हुआ था, वो अनफॉर्चुनेट घटना हुई थी। और उसके बाद हर साल दो हज़ार उन्नीस, दो हज़ार बीस, दो हज़ार इक्कीस, दो हज़ार बाईस हर बार sadaiv atal पर उनके जन्मदिन पे भी कार्यक्रम होता है और जिस दिन उन वो स्वर्ग प्रस्थान किए थे उस दिन भी कार्यक्रम होता है। लेकिन nitish kumar जी को आज याद आया। अब अभिषेक झा जी, मैं जानना चाहता हूँ ये कैसी राजनीतिक अवसरवादिता है कि जब आप एक अलायंस बना रहे हैं, उसमें आपको जगह मिल रही है, उसमें संकट हो रहा है, तो आपको एकाएक अटल जी याद आ गए, क्योंकि आपको एक पैरेलल ड्रॉ करना है, एक नैरेटिव सेट करना है। तो ये nitish kumar जी की अवसरवाद की राजनीति नहीं, और अटल जी को श्रद्धांजलि देनी थी, खुद चले जाते सर, नमस्कार करके हाथ जोड़ के आ जाते, कैमरे को ले जाने की क्या जरूरत थी?
कैमरा तो nitish kumar जी या किसी भी अन्य मुख्यमंत्री के साथ साथ उनको फॉलो करते हुए जाता है और आप जैसे पत्रकार जो तेज तर्रार हैं और साथ साथ जो चैनल्स प्रतिष्ठित हैं उनके कैमरों की नज़र से भला कौन बच सकता है। दीपक जी, nitish kumar जी का संबंध जो अटल बिहारी वाजपेयी जी से रहा है वो किसी से छिपा हुआ नहीं, वो अबव पार्टी बाउंड्रीज है। हमारे निजी और व्यक्तिगत संबंध कई बार अक्रॉस पार्टी बाउंड्रीज होते हैं।
अरे पर इसी साल क्यों मेरे अभिषेक भाई, इसी साल क्यों?
बहुत सारे लोग अपने हिसाब से नैरेटिव नहीं, इसमें कोई पर, अटल जी की जयंती पर या पुण्यतिथि पर पटना में भी जो उनकी प्रतिमा है या मुख्यमंत्री जी अपने आवास पर भी उन्हें श्रद्धा सुमन अर्पित करते रहे और हमेशा करते रहे, उन उन खबरों को भी लोगों ने कवर किया।
अरे अटल जी की प्रतिमा पर एक बार गए पांच साल में पटना में, एक भी बार गए हैं तो बता दीजिए मुझे, तस्वीर दिखा दीजिए व्हाट्सएप
हाँ, इस बार कई बार नहीं नहीं कई बार नहीं नहीं अब आपने अगर कहा होता तो मैं अभी आपके स्टूडियो में हूँ, नेटवर्क नहीं नहीं मैं मैं बता रहा हूँ आपको, अगर अगर आप सीएम साहब के ट्विटर हैंडल या फेसबुक हैंडल को खंगालेंगे, पच्चीस दिसंबर का दिन हो या फिर आज की तारीख हो, अगर आप देखेंगे, अरे मैं क्यों नहीं खंगाल लूंगा, मैं क्यों नहीं खंगाल लूंगा।
नहीं दिखा दीजिए ना, तस्वीर दिखा दीजिए। आपने अभी बोला कि सीएम साहब को फॉलो करता है कैमरा, सर आप खंगाल लीजिए ना, आप प्रवक्ता है, मेरा काम थोड़ी है।
आपके इस स्टूडियो में नेटवर्क हमारा स्लो आ रहा है, मैं लगातार उसी को खंगालने की कोशिश कर रहा हूँ, आप समय देंगे मैं निकाल लूंगा उसको, या मुझे वाईफाई का कनेक्शन आप यहाँ पर देते हैं। पच्चीस दिसंबर या आज की तारीख, दोनों दिन आप देखेंगे अटल बिहारी वाजपेयी जी को श्रद्धा सुमन हमेशा nitish kumar जी ने अर्पित किया है और नैरेटिव लोग सेट करना चाहते हैं। nitish kumar जी सूत्रधार हैं, उम्मीदवार नहीं है। nitish kumar जी का भागीरथी प्रयास है कि इंडिया के स्वरूप में आज एक बड़ा गठबंधन और व्यापक गठबंधन आपको दिख रहा है, सभी लोगों का समर्थन मिल रहा है। अब इसको कोई पॉलिटिकल एंगल से जोड़कर देखने की कोशिश करेगा तो ये उनका नैरेटिव हो सकता है, हमारा नहीं।
अरे ये अलायंस ही पॉलिटिकल है भाई, इसको नॉन पॉलिटिकल एंगल से कैसे देख लूं मैं, बताइए ना अभिषेक भाई।
और भारतीय जनता पार्टी की संस्कृति अलग है। अभी दीपक जी हम लोग चर्चा कर रहे थे, अटल जी अटल जी के प्रति अपनी श्रद्धा को अर्पित करना, अटल जी अटल जी को अच्छा एक बात बताइए ना, मैं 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 आपको उदाहरण देता हूं, कई बार आपने सुना होगा दीपक जी, दीपक जी मैं एक चीज मेंशन कर दूं, कई बार आप लोगों ने nitish kumar जी के बयान को सुना होगा।
आप बोल रहे हैं पॉलिटिकल अलायंस को नॉन पॉलिटिकल ढंग से देखूं मैं एकेडमिक इंटरेस्ट के लिए। सबको दिखाना है।
अलायंस टूट जाने के बाद भी हमेशा हमारी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष हो nitish kumar जी, उन्होंने कहा है कि ये अलायंस टूटने का एक बड़ा कारण ये जो नई भारतीय जनता पार्टी का स्वरूप है वो है। जब श्रद्धेय atal bihari vajpayee जी थे, आडवाणी जी थे, मुरली मनोहर जोशी जी थे, सत्रह वर्षों तक हमारा अलायंस उनके साथ रहा और सत्रह सेकंड भी दिक्कत नहीं आई। तो अटल जी के साथ हो, आडवाणी जी के साथ हो, मुरली मनोहर जोशी जी हो, उनके साथ हो, अब दिवंगत हो चुके हैं अरुण जेटली जी, उनके साथ एक आत्मीय संबंध nitish kumar जी का रहा है और उसको अब राजनीतिक तराजू पर कोई तोलना चाहता है तो वो तोल सकता है। अभी नामों की चर्चा हो रही थी, मन्नते बदस्तूर एक पहचान मांगता हूं, कुछ और नहीं बस एक नाम मांगता हूं। आज भारतीय जनता पार्टी की संस्कृति क्या हो चुकी है, प्रधानमंत्री जी लोगों के नाम को मिटा मिटा कर अपना नाम अंकित कर रहे हैं। एक और महापुरुष है, महामानव है दीपक जी, मैं आपके चैनल से बताना चाहता हूं, Babu Jagjivan Ram deputy prime minister थे, बिहार से आने वाले, दलित समाज से आने वाले व्यक्ति, उनके नाम पर चल रही छात्रावास योजना को बंद कर दिया इन लोगों ने। हम लोगों ने धरना, प्रदर्शन, विरोध हर कुछ किया है, लेकिन प्रधानमंत्री जी की प्राथमिकता यही है कि नाम मांगता हूं, नाम मांगता हूं, बड़ी लकीर नहीं खींचनी है, दूसरों के द्वारा खींची हुई लकीर को मिटाना है और अपना नाम इंगित करवाना है। खैर ये पद्धति वो अपना ले, वो सोचते हैं कि ये शाश्वत है, शाश्वत कुछ भी नहीं होता।
ठीक है
आज वो प्रयास कर रहे हैं कि नेहरू जी की कीर्ति को मिटा दे, लेकिन ये संभव नहीं हो पाएगा।
दीपक जी इतना पूछ लीजिए, प्रधानमंत्री जी ने कहां मिटा के कहां नाम लिखा है? प्रधानमंत्री जी ने किसका नाम मिटा के कहां किसका अपना नाम कहां लिखा है, कहां?
अरे मैंने कहा तो बाबू जगजीवन राम का नाम क्यों मिटा दिया? बाबू जगजीवन राम के नाम पर चल रही दलितों के लिए छात्रावास योजना का नाम क्यों बदल दिया?
नहीं ना, वो तो भाई वो फेलोशिप बंद है, उसमें प्रधानमंत्री जी का अपना नाम आ गया क्या?
नहीं क्यों बदल दिया?
प्रधानमंत्री जी का नाम अपना आ गया क्या?
नहीं क्यों बदल दिया? अपने नाम पर स्टेडियम बना लेते हैं, अपने नाम पर स्टेडियम बना लेते हैं, सेंट्रल विस्टा बनवा सकते हैं, तो प्रधानमंत्री ऑडिटोरियम नहीं बनवा सकते हैं।
नहीं, क्यों बदला? कहां स्टेडियम है? मुझे नहीं नहीं सुन लीजिए, एक मिनट, एक मिनट सुन लीजिए, आप देश में गलतफहमी मत फैलाइए।
नेहरू जी का नाम मिटाना जरूरी था, बाबू जगजीवन राम का नाम मिटाना जरूरी था?
नहीं, नेहरू जी की जगह वो अपना नाम रखे हैं क्या?
बता दीजिए ना।
नेहरू जी की जगह अपना नाम रखे हैं क्या?
कल होकर कल होकर अटल जी का नाम मिटा दीजिएगा।
क्या बात कर रहे हैं आप?
अरे आपके नाम मिटा देने से लोगों के मन के अंदर जो उनकी अमिट छाप है वो मिट जाएगी क्या? लोगों के मन के अंदर किसी भी महापुरुष के कर्मों को लेकर जो अमिट छाप होती है ना, वो मिटती नहीं है। और ये कुंठित प्रयास आपकी पार्टी की तरफ से किया जा सकता है। आप लोग लगातार इस प्रयास में लगे रहते हैं, बट इन चीजों से फर्क नहीं पड़ने वाला है। देश की जनता समझदार है। आप जितना कोशिश करेंगे किसी और की लकीर को मिटाने की, आपकी अपनी लकीर उतनी छोटी होती चली जाएगी देश की जनता की नजरों में।
ये समाजवादी प्रवक्ता बोल रहे हैं, मुझे आश्चर्य है। लोहिया की लोहिया के विचारधारा के लोग बोल रहे हैं। क्या परिवर्तन है दीपक जी, सोचिए।
नहीं बताइए ना, बाबू बाबू जगजीवन राम का नाम क्यों मिटा दिया?
सत्ता का लालच क्या होता है, सत्ता का लालच क्या होता है? ये लोहिया के विचारों की पार्टी है,
अरे बाबू जगजीवन राम,
अभिषेक,
है?
अरे हम तो विपक्ष
कोई बात कोई बात ठीक है, मैं
अरे हंसी भी
में गए भैया,
धीरेन्द्र जी के पास चलता हूँ।
आती है,
हम तो
धीरेन्द्र जी वन
जनता भी हंस रही है।
विपक्ष में गए हैं, हमने आपका साथ छोड़ा है, विपक्ष में गए हैं और आपका कोई दबाव नहीं था।
लाइनर बड़े अच्छे देते हैं, मैं सीधे धीरेन्द्र जी के पास जाता हूँ। धीरेन्द्र जी वन लाइनर अच्छे देते हैं, फिर हम नेहरू के नाम परिवर्तन वाली डिबेट पर आएंगे। धीरेन्द्र जी मुझे बताइए, nitish Kumar या sadaiv atal पर गए श्रद्धांजलि देने के लिए, एकदम से पांच साल बाद उनका अटल जी के प्रति सम्मान और स्नेह प्रेम जागा। अब मुझे आप ये बताइए कि क्यों जागा, कि इसके पीछे का कारण क्या है?
जदयू प्रवक्ता बोल रहे थे कि सूत्रधार है, लेकिन एक्चुअल में है मझधार। तो जब अटल जी के कलम से ये बने हुए मुख्यमंत्री एकाएक मझधार में फंसते हैं तो इनको कमल याद आता है। तो आज ये भ्रम पैदा करने की एक, या कहिए एक दबाव बनाने की राजनीति इन्होंने किया है, क्योंकि कहीं ना कहीं कांग्रेस इनको साइडलाइन कर रही है, एक एक अपर हैंड लेके चल रही है, तो उसके चलते ये अपना एक सेट कर रहे हैं जो उनकी आदत रही है बराबर।
वाईफाई है, वाईफाई।
लेकिन अब भाजपा की तरफ से सारे दरवाजे बंद हैं, वो किसी भी मजार पर जाएं या कहीं किसी भी समाधि पे जाएं, एन डी ए के द्वार शायद बंद अब हो गए हैं पूरे तौर पे। सुरेंद्र राजपूत जी को भी सुन रहे थे, बड़ी इज्जत उनका करता हूं, शायर आदमी है, भाई भी है, कुछ भी बताए चले जाते हैं। अरे भाई दूसरों को भी कुछ कुछ याद रहता है। सुरेंद्र भाई, अब आपने इसरो और एच ए एल के बारे में वो भी नेहरू के नाम कर दिया। अरे भाई नेहरू जी के समय में एच ए एल नहीं बना था, उन्नीस सौ चालीस में बना था एच ए एल। आप कुछ भी बोलते चले गए और नाम कहाँ बदला है दीपक जी, आपने ठीक तो बोला त्रिमूर्ति में, लेकिन त्रिमूर्ति का मतलब शायद अगर मैं समझ पा रहा हूं दीपक जी, आपका ध्यान आकृष्ट करना चाहूंगा कि कहीं नेहरू, इंदिरा या राजीव तो नहीं है तीर मूर्ति कांग्रेस का, या वर्तमान कांग्रेस का तीर मूर्ति कहीं सोनिया, राहुल और प्रियंका तो नहीं। अरे इससे ऊपर बढ़िए ना कांग्रेस के लोग। और शाइनिंग इंडिया की बात ये लोग कर रहे थे, इंडिया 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 नाम बना लिए, नाम बदलने से क्या हो जाएगा मेरे भाई। अटल जी के समय में वो गोल्डन कोलेट्रल रोड बना था, उसमें नारे लगे हुए थे पूरे सड़कों पे, आपको तो याद होगा दीपक जी, आप तो हमारे जमाने के लोग हैं, और उसमें सब जगह इंडिया शाइनिंग का बोर्ड था। जब कांग्रेस की सत्ता आई तो सारे बोर्ड को हटा दिया गया था। इंडिया शाइनिंग से, इंडिया के नाम से उस समय तो बड़ा परहेज हुआ, आज उसी नाम का इस्तेमाल कर रहे हैं कि इंडिया जीतेगा, इंडिया मेरा है, इंडिया वंदे भारत। ये कैसा दोहरा चरित्र ये लोग लेके चलते हैं। उस समय इंडिया शाइनिंग का पूरे सड़कों का जाल पहली बार बिछा था और एक उत्तम किस्म की सड़क बनी थी, और उस समय इंडिया के नाम से इनको क्या परहेज हुआ था जब इंडिया शाइनिंग हो रहा था? क्या अटल शाइनिंग का बोर्ड लगा हुआ था कि इसको हटा दिए थे?
तो ये लोग जो है अपना दोहरा चरित्र देशवासियों को मुझे याद बताना पड़ता है, दर्शकों को याद कराना पड़ता है कि याद करिए अटल जी को एक उतनी बड़ी उपलब्धि थी जिसको भी कांग्रेस पार्टी ने आते, मनमोहन सरकार ने आते उसको हटा दिया। आज ये लोग तरह तरह की बात कर रहे हैं। और त्रिमूर्ति भवन में नेहरू जी का नाम, इनके समय में एक और चीज याद आ गया, उस जमाने में एक बचत पत्र आता था पोस्ट ऑफिस का, जिसका भी नाम इन लोगों ने कर दिया था इंदिरा विकास पत्र। मतलब मेहनत करें आप, पैसा कमाए आप और बचत हो इंदिरा जी की, मतलब देश की संपत्ति भी उनके नाम से लोगों ने कर देना था। तो ये परंपरा, सुरेंद्र भाई आप तो अच्छे आदमी हैं, आप भला किस दबाव में इस तरह की बात करते हैं। देश सर्वोत्तम है और ये आप कितना भी रिपैकेजिंग कर लीजिए कि डिस्कवरी ऑफ इंडिया में यही एक मिस्टर इंडिया मिले थे क्या, जिनकी आप चरण वंदना और चरण वंदना कर रहे हैं। अब नौ साल और पंद्रह साल से मिस्टर इंडिया तो नहीं बन पाए, अब सिस्टर इंडिया को लाइए।
Zee News.